हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. और बच्चों, मैं हूं आपका केमिस्ट्री मेंटर प्रज्वल सिंह। और आज बच्चों हम आपका देखेंगे लेक्चर नंबर दस। तो लेक्चर नंबर दस में बच्चों हम क्या अध्ययन करेंगे कि बीसीसी की संकुलन क्षमता बच्चों कितनी होती है। बीसीसी मीन्स क्या होता है बच्चों? बीसीसी, बीसी क्या होता है बच्चों? Body, body centred cubic unit cell. क्या था बच्चों? Body centred cubic unit cell. ये क्या है? बीसीसी का फुल फॉर्म है। अब बच्चों इसकी क्या निकालना है आपको? संकुलन क्षमता निकालनी है। तो हेडिंग लगाते हैं बच्चों हम आपका बीसीसी की संकुलन क्षमता, पैकिंग इफिशियंसी ऑफ बीसीसी। क्या बच्चों? Packing efficiency of BCC. अब बच्चों बीसीसी कैसे हम ड्रा करेंगे? तो here we can see how to draw BCC. तो firstly here you can see it is your cube. बच्चों ये आपका क्या है? हमने क्या बना दिया आपका? एक घन बना दिया। अब बीसीसी कब होगा? अगर आपके परमाणु क्या है पर है? कोनों पर है। कहां पर बच्चों? कोनों पर। और परमाणु बच्चों कोनों के अलावा कहां पर है आपके? अंतः केंद्र में। कहां पर बच्चों? आपके परमाणु कहां पर बच्चों? कोनों पर हैं। और कोनों के अलावा बच्चों कहां पर हैं? अंतः केंद्र पर हैं। तो इसे हम क्या कहेंगे बच्चों? बीसीसी कहेंगे। क्या कहेंगे? बीसीसी। अब बच्चों सबसे पहले इसके में निकालना है संकुलन क्षमता। तो संकुलन क्षमता की फार्मूला क्या होती है? संकुलन क्षमता की फार्मूला क्या आते हैं बच्चों? आप जानते हैं कि परमाणुओं द्वारा घेरा गया आयतन, परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बटे कुल आयतन और बच्चों क्षमता हम क्या करेंगे, सौ परसेंटेज। क्या करें बच्चों, सौ परसेंटेज करेंगे। इसको बच्चों जिस प्रकार से हम प्रत्येक लेक्चर में मानते आए हैं इक्वेशन नंबर एक, तो यहाँ पर बच्चों मान ले रहे हैं कि आपका इक्वेशन नंबर इसे एक। तो सबसे पहले बच्चों हमें क्या निकालना है, परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन। क्या निकालना है, परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन। तो बच्चों यहाँ पर बताइए बीसीसी में परमाणु की संख्या कितनी होती है बच्चों? बीसीसी में परमाणुओं की संख्या अगर बच्चों आपको बतानी है तो क्या बताएंगे, बीसीसी में कोने पर परमाणु होते हैं। कहां पर बच्चों, कोने पर। तो बच्चों आपके जो कितने कोने हैं, आठ कोने हैं, मतलब आठ परमाणु हैं। और प्रत्येक कोने के पर उपस्थित परमाणुओं का योगदान एक बटे क्या होता है बच्चों, आठ होता है। और एक परमाणु बच्चों कहाँ पर है, अंतः केंद्र में। तो आठ से आठ कैंसिल, तो वन प्लस वन बराबर बच्चों कितना आ गया, दो परमाणु आ गया। मतलब अगर कोई बीसीसी होगा, बीसीसी यूनिट सेल होगा, तो उसमें जो परमाणुओं का योगदान होगा टोटल वो कितना होगा बच्चों, दो होगा। अब बच्चों आपके दो परमाणु तो हो गए। अब बच्चों आपके जो परमाणु होते हैं वो क्या होते हैं बच्चों, परमाणु आपके क्या होते हैं, गोलाकार होते हैं। और गोले का आयतन क्या होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। तो बच्चों परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन किसमें बच्चों, बीसीसी में। तो कितने परमाणु होते हैं बच्चों, दो होते हैं। और प्रत्येक परमाणु की त्रिज्या यदि आर माने तो आपका जो आयतन होगा चार बटे तीन पाई आर क्या होगा बच्चों, क्यूब। इस इक्वेशन में हमने दे दिया क्या, दो। तो यहाँ पर जो हम आर के पदों में बच्चों लिए हैं, क्या लिए हैं, आर के पदों में लिए हैं, तो ये जानते रहिए आप। तो कुल आयतन बच्चों क्या होगा, अगर आपने, अगर आपने जो साइड बच्चों क्या मान लिया, ए मान लिया, क्या मान लिया आपने, ए मान लिया, तो आपका आयतन क्या होगा, माना घन की भुजा, माना घन की भुजा की लंबाई बच्चों कितना है आपका, ए है। क्या है आपका, ए है। तो कुल आयतन बच्चों क्या होगा बताइए, तो कुल आयतन बच्चों क्या होगा आपका? ए क्यूब होगा। क्या होगा? ए क्यूब होगा। तो बीसीसी में बच्चों ए और आर के बीच क्या रिलेशन होता है ये आपको पता होना चाहिए। बीसीसी में ए और आर के बीच क्या रिलेशन होता है ये पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि चीज़ों को हमें जितने भी आपके स्टेप्स यहाँ पर हैं, परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बटे कुल आयतन किन पदों में रखना है? आर के पदों में रखना है। तो बच्चों यहाँ पर आइए, अगर ये बच्चों आपका क्या है? बीसीसी है। अगर ये परमाणु, ये हमने छोटा बनाया था इसलिए कि आपको स्पष्ट रूप से समझ में आए, तो ये क्या होता है आपका ये परमाणु, ठीक बच्चों यहाँ छोटा ही रहे, यहाँ पे बनाकर हम आपको दिखाते हैं बीसीसी के लिए। ये बच्चों यहाँ दिखा रहे हैं आपको, ध्यान दीजिए आप। ये बच्चों हमने क्या बनाया, एक घन बनाया आपके सामने। क्या बच्चों बनाया हमने? घन बना दिया। और ये जो घन बनाया बच्चों, अगर हम इन परमाणु को बच्चों थोड़ा देखिए बच्चों, अगर बच्चों ये आपका बना दिया, एक हमने घन बना दिया और इसको हम क्या करें, इस सिरे को इस सिरे से मिला रहे हैं आपका। एक परमाणु बच्चों हमने क्या रखा है, यहाँ पर रखा है। और इसी प्रकार से बच्चों एक परमाणु कहाँ पर होगा, बीच में होगा बच्चों। और एक परमाणु बच्चों कहाँ पर होगा आपका, यहाँ पर होगा। अगर बच्चों इस साइड को ले, और ये बच्चों क्या है आपका, यहाँ पे पूरा परमाणु है, अगर इस साइड को ले और कहाँ से मिला दिया बच्चों, यहाँ से मिला दिया। इस साइड को बच्चों हमने क्या किया, यहाँ से हमने मिला दिया और इसको लेकर के यहाँ पे मिला दिया, और ये भुजा बच्चों आपकी ये हो गई। तो आप थोड़ा ध्यान दीजिए बच्चों, ये क्या है आपका आर है, और अगर हम इसको केंद्र माने, सेंटर माने, तो ये भी बच्चों क्या होगा, आर होगा, और ये भी क्या होगा, आर होगा, और ये बच्चों आपका क्या है, आर है। मतलब जो ये बीच की लंबाई आ रही बच्चों, क्या आ रही है, फोर are आ रही है। और बच्चों आपको पता है कि फलक विकर्ण की लंबाई कितनी होती है, फलक विकर्ण की लंबाई कितनी होती है बच्चों, अंडर रूट टू ए होता है। क्या होता है बच्चों, अंडर रूट टू ए। तो ये पूरी लंबाई बच्चों क्या मिल गई आपको, पूरी लंबाई कितनी है, फोर are है। और ये लंबाई बच्चों कितनी होगी, ए होगी। अगर हमने भुजा की लंबाई ए मान रखी है तो ये कितनी होगी आपकी, ए होगी। तो ये बच्चों टोटल कितनी है, फोर are है। तो अगर पाइथागोरस बच्चों प्रमेय लगाएंगे आप, पाइथागोरस प्रमेय से। अब बच्चों पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो कर्ण का वर्ग, तो कर्ण कितना है बच्चों फोर आर इक्वल टू लंब का वर्ग अंडर रूट टू ए का होल स्क्वायर, ये बच्चों आपका बेस हो गया, और प्लस ए का होल स्क्वायर। तो इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो चार चौक कितना होगा, सोलह होगा बच्चों, four R into four R equal to बच्चों under root two A into under root two A plus बच्चों ए स्क्वायर। तो चार चौक सोलह और आर का मल्टीप्लाई बच्चों आर में करेंगे तो R square, under root two का मल्टीप्लाई अंडर रूट टू में बच्चा कितना आएगा, टू आएगा। टू ए स्क्वायर प्लस बच्चों ए स्क्वायर मतलब सोलह आर स्क्वायर बच्चों कितना आ गया आपका थ्री ए स्क्वायर, क्या आ गया बच्चों थ्री ए स्क्वायर। या बच्चों हमें किस में चाहिए, आर के पदों में चाहिए, तो A equal to A square equal to बच्चों हमने क्या लिख दिया आपका सोलह आर बटे आर स्क्वायर बटे बच्चा क्या थ्री, ए बराबर बच्चा क्या आ गया बच्चों अंडर रूट सोलह आर स्क्वायर बटे बच्चा थ्री। अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो then you have here four R by under root three equal to A. तो हियर यू कैन सी क्या आएगा बच्चों, A equal to four R upon क्या आएगा, अंडर रूट थ्री आएगा। तो यहाँ पर बच्चों ध्यान दीजिए कि आपका ए का वैल्यू कितना आ गया, फोर आर बटे अंडर रूट थ्री आ गया। क्यों लाए हम आर के पदों में, क्योंकि हमें सब वैल्यू को आर के पदों में रखना है। तो बच्चों रखिए, तो ए बराबर बच्चों क्या आपका फोर आर बटे अंडर रूट थ्री का होल क्यूब, क्या आ गया बच्चों होल क्यूब। तो इसे हम दे देते हैं बच्चों आपका इक्वेशन नंबर तीन। अब इक्वेशन दो और इक्वेशन तीन का मान कहाँ पर रखने पर, इक्वेशन एक में रखने पर। तो यहाँ बच्चों हम लिख रहे हैं इक्वेशन दो व इक्वेशन तीन का मान इक्वेशन एक में
आपकी एक क्लास रही है तो पैसा आपको देना भी ज़्यादा करेंगे, इसीलिए आपकी एक क्लास रोकी है।
रखने पर। तो बच्चा रखिए आप, चलिए। तो अगर आप रखेंगे तो परमाणु द्वारा घेरा गया आयतन बच्चा क्या होगा, चार दूनी आठ। तो क्या रखें बच्चों, तो पैकिंग इफिशियंसी इक्वल टू संकुलन क्षमता इक्वल टू, तो चार दूनी आठ, तो आठ बटे थ्री पाई आर क्यूब, और ये बच्चों क्या होगा आपका क्यूब है ना, तो ये कितना होगा, थ्री बार मल्टीप्लाई करेंगे तो four into four into four, तो चार चौक सोलह चौका चौंसठ,
हमको अपने ऊपर घमंड नहीं हो रहा है।
चौंसठ आर क्यूब बटे अंडर रूट थ्री।
चर्चा नहीं लेते कुछ कुछ भी।
और बच्चों देखिए
इतना जानी जब ज़िंदगी पढ़ा दिया वो मान जाए।
under root three into under root three three होगा बच्चों, थ्री अंडर रूट थ्री, तो ये बच्चा क्या आ गया आपका थ्री अंडर रूट थ्री, और इंटू क्या बच्चों सौ है तो आप क्या लिख लेंगे सौ परसेंटेज।
पैसे में घमंड जो पैसा मिले सभी बातें घमंड कर।
तो देखिए बच्चों
पैसा ना वो चीज़ की कोनो होती नहीं।
आर क्यूब से आर क्यूब क्या हो गया आपका कैंसिल हो गया, और बच्चों ये क्या होगा आपका बताइए, अगर आप देखेंगे तो आठ अठाई चौंसठ, आठ आ गया बच्चों। अगर आप इसको लिखेंगे तो क्या लिखेंगे बच्चा, ये क्या पैकिंग इफिशियंसी इक्वल टू एक बटे ये तीन से बच्चा तीन कैंसिल हो गया, तीन से बच्चा क्या हो गया तीन कैंसिल हो गया, तो ऊपर क्या बचा बच्चा पाई, और नीचे बच्चा क्या बच्चा आठ, यहाँ पर क्या बच्चा आपका आठ है। देखिए बच्चों क्या होगा आपका, ये क्या आपका पाई है, यहाँ पर क्या आपका आठ है, और ये अंडर रूट थ्री क्या जाएगा बच्चों ऊपर जाएगा, तो pi into under root three और अपान बच्चा क्या रहेगा आठ, और ये बच्चा क्या है आपका सौ परसेंटेज। इतनी बातें समझ में आई आपको। तो बच्चों पाई, पाई का मान कितना होता है तीन दशमलव एक चार, और अंडर रूट थ्री का मान एक दशमलव सात तीन दो इंटू बच्चा सौ बटे क्या आ गया आपका आठ आ गया, और परसेंटेज है बच्चों तो परसेंटेज लगा लीजिए। अगर इसको बच्चा हम सॉल्व करें, अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका क्या आएगा, बीसीसी का बच्चा कितना आएगा आपका सिक्सटी एट परसेंट बच्चा आएगा, सिक्सटी सेवन पॉइंट नाइन आता है। अगर इसका आप निकटतम लेंगे तो आपका क्या होगा सिक्सटी एट आएगा बच्चों, क्या आएगा सिक्सटी एट परसेंट आएगा। अगर आपसे कोई पूछे कि बीसीसी के बच्चों संकुलन क्षमता कितनी होती है तो आप क्या कहेंगे अड़सठ परसेंट होता है। कितना होता है बच्चों अड़सठ परसेंट होता है। अगर आपसे कोई पूछे बच्चा कि रिक्त स्थान क्या होता है, रिक्त स्थान, तो देन यू कैन से अगर आप बच्चों सौ में से सिक्सटी एट परसेंट घटाएंगे, if we subtract 68 फ्रॉम 100। अगर बच्चों हम 68 को घटाएं किसमें से, 100 में से, तो कितना आएगा? 10 में से 8 गए बच्चा 2 आएगा, और 9 यहाँ कितना चाहिए, 9 में से 6 गए 3, तो कितना है बच्चों? 32% आएगा बच्चों। क्या आएगा आपका? 32% आएगा। तो ये रही बच्चों संकुलन क्षमता। हम आपका बीसीसी का कैसे निकालेंगे, क्या इतनी बातें समझ में आई आपको? अगर बच्चों आप समझ में आई, अब आपका हम चलते हैं अगली हेडिंग पे। देखिए बच्चों, अब आपका हम कुछ बता देते हैं कि आपका चाहे एससीसी हो, चाहे एफसीसी हो और चाहे आपका क्या हो बीसीसी हो, इसमें ए और आर के बीच क्या रिलेशन होता है और इनकी संकुलन क्षमता क्या होती है, तो आओ इसके विषय में हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले बच्चों सीरियल नंबर लिखते हैं बच्चों, और यहाँ पर आपको क्या लिखते हैं, क्रिस्टल। किस क्रिस्टल की बात कर रहे हैं। आफ्टर देन यहाँ पे बच्चों ए व आर में संबंध है बच्चों। Here we write relation between A और आर. तो ये बच्चों ये लिखेंगे और लास्ट में आपका लिखेंगे बच्चा क्या, संकुलन क्षमता। क्या लिखेंगे, संकुलन क्षमता। तो आ जाइए इस पर हम थोड़ा सा डिस्कशन करें। तो बच्चों सबसे पहले हम बात करते हैं सीरियल नंबर 1। तो एस सी सी क्या लेते हैं बच्चे हम आपका, एस सी सी लेते हैं। तो एस सी सी में ए और आर के बीच क्या रिलेशन होता है, तो आप पढ़ रखे बच्चा ए बराबर क्या होता है, टू आर होता है। ए बराबर क्या होता है, टू आर होता है। और इसकी यदि संकुलन क्षमता बच्चों आपको याद होगी तो संकुलन क्षमता बच्चों क्या होती है इसकी, बा-, बावन पॉइंट फोर परसेंटेज होती है। कितना होता है बच्चों, बावन पॉइंट फोर परसेंटेज होती है। अगर बच्चा सीरियल नंबर 2 लें और यहाँ पर लिख रहे एफ सी सी, और एफ सी सी की संकुलन क्षमता कितनी होती है बच्चों, 74% होती है। कितनी होती है, 74% होती है। और यदि बात करें बच्चों इसमें ए और आर के बीच रिलेशन, तो ए बराबर क्या होता है बच्चों, ए बराबर क्या होता है, under root two into R. क्या होता है बच्चों, under root two into R. तो बच्चों थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा, ये थोड़ा मिसिंग है। तो एफ सी सी के लिए बच्चा क्या होता है, ए बराबर two under root two into क्या होता है बच्चा, आर होती है। और इसकी संकुलन क्षमता कितनी होती है, 74% होगी। और यही बच्चा आपका क्या हो, थर्ड लिखते हैं बीसीसी। तो बीसीसी के लिए बच्चा क्या होता है, अभी हमने दिखा ए बराबर फोर आर बटे क्या होता है बच्चा, अंडर रूट थ्री, और इसकी संकुलन क्षमता कितनी होती है, 68% होती है। तो ये बच्चों आप याद रखिएगा। और यदि परमाणुओं का योगदान बता दे बच्चों, या एस सी सी में कितना होता है परमाणु का योगदान, तो यहाँ पर हम इस प्रकार से लिख दे बच्चा, एस सी सी में 1, एफसीसी में चार, बीसीसी में दो। तो ये बच्चे आप जानते रहिए, ठीक है। अगर हम यहाँ से कुछ बातें आपको और बताना चाहें कि ये क्वेश्चन आपकी एग्जाम में कैसे पूछे जाएंगे, तो पूछ लेगा एससीसी में परमाणु का योगदान कितना होगा, तो आपको पता होना चाहिए एक होगा। एफसीसी में चार, बीसीसी में दो। और बच्चों जैसे देखिए एससीसी की संकुलन क्षमता बच्चों कितनी होती है, तो आपको ये दिख रहा है आपने जो एससीसी बनाया बच्चों ये किस टाइप का है, किस टाइप का है बच्चों, पाँच जैसा दिख रहा है कि नहीं, पाँच जैसा है तो पाँच ही हो गया आपका। और ये क्या बच्चों दो टाइप का है, अगर इसको आप इस प्रकार से करेंगे तो उल्टा दो दिख रहा है बच्चों, हाँ तो बावन हो गया बच्चों। और ये दो ये भी बच्चों, दो ये भी, तो दो दो कितना हो गया, चार हो गया, तो बावन दशमलव चार परसेंट हो गया। इस प्रकार से हमने इसको याद कर रखा है। और एफ सी सी को बच्चा कैसे रखा है, एफ सी सी, तो अगर बच्चों आप इसको मिलाएंगे तो ये कितना हो गया, सात हो गया, और ये दो और ये दो, तो सात और दो दो चार, तो चौहत्तर परसेंट हो गया। अगर बच्चों आप बीसीसी की बात करेंगे, किसकी, बीसीसी की, तो बीसीसी का बच्चा क्या होगा, तो यहाँ आप ध्यान दीजिए, तो ये बीसी और ये बीसी, अब इस दोनों अगर सी को आप मिला देंगे बच्चा, देखिए इस प्रकार से दो जीरो बने और दोनों जीरो को मिला दीजिए, आठ आ गया। और ये बी है ना बच्चा, तो बी आपके किस टाइप का भी दिख रहा है, देखिए सिक्स जैसा दिख रहा है ना, अगर इस प्रकार से बनाएं तो सिक्स कितना अच्छा अड़सठ परसेंट हो गया। तो इस प्रकार से बच्चों इस ट्रिक से आप याद कर सकते हैं, ये ट्रिक हमने खुद बनाई है, तो by this trick you can learn. तो बच्चा अब हम आपका देखेंगे कि क्रिस्टल का घनत्व क्या होता है, what is the density of crystal. तो now let us discuss. तो क्रिस्टल का घनत्व, डेंसिटी ऑफ क्रिस्टल बच्चा, तो यहाँ आप लगा रहे हैं हम आपका what is the your heading, तो क्रिस्टल का घनत्व, density of crystal, density of crystal, density of crystal बच्चा क्या होगा, और इसके विषय में हम जानें। तो सबसे पहले बच्चों हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि बच्चा हम जानते हैं कि क्या जानते हैं बच्चा, द्रव्यमान बराबर क्या आता है, आयतन गुणे घनत्व। जैसे बच्चा हमने यहाँ पर एक क्या बना दिया, क्रिस्टल बना दिया, और इसी क्रिस्टल का हमें क्या निकालना है, घनत्व निकालना है। इसी क्रिस्टल का बच्चा हमें क्या निकालना है, घनत्व निकालना है। तो इसे हम कैसे निकालेंगे बच्चों, इस एक एक कोष्ठिका का घनत्व कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले बच्चा हमारा फार्मूला का द्रव्यमान बराबर आयतन गुणे क्या होता है, घनत्व होता है। हमें क्या निकालना है, घनत्व। तो घनत्व को उसी साइड रोक लीजिए बच्चा। तो घनत्व बराबर क्या होगा, खुद बताइए आप, क्या होगा बच्चा, द्रव्यमान बटे आयतन। क्या होगा बच्चा, द्रव्यमान बटे आयतन। तो बच्चों किसका द्रव्यमान की बात करें, क्रिस्टल का, तो यहाँ आप लिख सकते हैं, तो क्रिस्टल का घनत्व बराबर क्रिस्टल का द्रव्यमान बटे क्रिस्टल का आयतन। तो लिख लेते हैं हम, अतः क्या बच्चा, क्रिस्टल क्या, क्रिस्टल का घनत्व बराबर क्या होगा बताइए, क्रिस्टल का द्रव्यमान, क्रिस्टल का द्रव्यमान बटे क्रिस्टल का आयतन बटे क्रिस्टल का आयतन। तो सबसे पहले बच्चों अगर आपको क्रिस्टल का द्रव्यमान निकालना तो आप कैसे निकालेंगे और क्रिस्टल का आयतन बच्चों आप कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले बच्चों अगर हमने इस साइड को ए मान लिया, क्या मान लिया बच्चा, ए मान लिया, तो आपको पता है तो आयतन क्या होगा, ए क्यूब। आयतन क्या बच्चा, ए क्यूब होगा। तो ये तो हमें पता हो गया, लेकिन क्रिस्टल का द्रव्यमान कैसे निकालेंगे बच्चा, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। तो आइए, तो क्रिस्टल का द्रव्यमान निकालना है बच्चों, क्या निकालना है हमें, क्रिस्टल का द्रव्यमान। तो बच्चों अगर हमें एक परमाणु का द्रव्यमान मिल जाए और कुल परमाणु की संख्या से हम गुणा कर दे तो हमें क्या मिलेगा, क्रिस्टल का घनत्व मिलेगा, सॉरी द्रव्यमान मिलेगा। तो हम क्या लिख सकते हैं, क्रिस्टल का द्रव्यमान बराबर एक परमाणु का द्रव्यमान, एक परमाणु का द्रव्यमान इंटू कुल परमाणु, इंटू क्या बच्चा, कुल परमाणु। अब कुल परमाणु बच्चा अलग अलग के लिए अलग अलग होगा। अगर आपका यही क्या होगा बच्चा, बीसीसी होगा, सॉरी एससीसी होगा तो कितने परमाणु, एक रखिएगा। एफसीसी होगा तो कितना रखिएगा, चार रखिएगा। और यही बच्चा क्या होगा, बीसीसी होगा तो कितना होगा, दो होगा। तो ये क्या है, परमाणु की संख्या है, वो कुल परमाणु है। लेकिन एक परमाणु द्रव्यमान आप कैसे निकालेंगे, ये तो आप परमाणु को तो निकाल तो पाएंगे नहीं ना, कि यहाँ से निकालेंगे और परमाणु को वेट करेंगे, नहीं निकाल पाएंगे। तो बच्चों इसके लिए भी ट्रिक है। तो एक परमाणु का जब भी आपको द्रव्यमान निकालना हो बच्चों, तो एक मोल में कितने परमाणु होते हैं, छह दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस घाते तेईस, मतलब अवोगाद्रो संख्या होती है। तो एक परमाणु का द्रव्यमान, तो एक परमाणु का द्रव्यमान बच्चा क्या बताइए, एक परमाणु का द्रव्यमान, कुल द्रव्यमान बच्चों हमने क्या मान लिया, यम। कुल द्रव्यमान ने क्रिस्टल क्या मान लिया, यम। और बटे कुल परमाणु की संख्या से हमने क्या किया बच्चों, डिवाइड कर दिया, मतलब एन से हमने क्या कर दिया बच्चों, अवोगाद्रो संख्या से हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। मतलब एक परमाणु का द्रव्यमान चाहिए तो कुल द्रव्यमान यम बटे अवोगाद्रो संख्या होगी। क्या इतनी बातें समझ में आई? हाँ। तो इस चीज को उठाकर हमने कहाँ रखा, यहाँ पर रख दिया। अतः तो क्रिस्टल का द्रव्यमान क्या होगा बच्चों बताइए, तो क्रिस्टल का द्रव्यमान क्या निकलेगा बताइए, एक परमाणु द्रव्यमान है बच्चों, एक परमाणु द्रव्यमान आप क्या लिखेंगे खुद बताइए बच्चा, यम अपान एन ए और इंटू बच्चा कुल द्रव्य, कुल परमाणु आपका क्या है, कुल परमाणु को हमने क्या दिया बच्चों, प्रदर्शित किससे कर दिया, जेड से। किससे प्रदर्शित कर दिया, जेड से। इतने समझ में ये वैल्यू। और बच्चों कुल आयतन क्या होगा बच्चा, इसे हम मान लेते हैं इक्वेशन नंबर यहाँ पर बच्चा, इसे हम क्या मान लेते हैं, यहाँ पर आपका जगह तो नहीं तो इसलिए हमने इसको ऊपर कर दिया है, इसे इक्वेशन नंबर एक मान लेते हैं और इसे मान लेते हैं इक्वेशन नंबर दो। तो आयतन क्या होगा बच्चा, क्रिस्टल का आयतन क्या होगा बताइए, क्रिस्टल का आयतन क्या होगा बच्चा, ए क्यूब होगा। क्या होगा, ए क्यूब। तो ए क्यूब होगा बच्चा, तो ये इक्वेशन नंबर हम मान लेते हैं तीन। तो इक्वेशन दो व तीन का मान एक में रखने पर तो बच्चा जो घनत्व आएगा क्या आएगा, क्रिस्टल का घनत्व। तो खुद बताइए क्या आएगा, खुद बताइए क्या आएगा, क्रिस्टल का घनत्व बराबर क्या आएगा बच्चों, रखिए यम इंटू जेड, ये पता चला बच्चा। अपान यहाँ बच्चा क्या एन ए है, इतनी बात समझ में आई। और बच्चा ये बताइए, और कुल क्या है बच्चों, कुल आयतन क्या है आपका, ए क्यूब है, और इसको आप ये किसके साथ जाएगा, एन ए के साथ जाएगा बच्चा। तो मतलब क्या समझ में आया आपको, यम इंटू जेड अपान एन ए इंटू क्या बच्चा, ए क्यूब। ये आ गया आपका क्या, क्रिस्टल का घनत्व। तो आपका जो डेंसिटी आई बच्चा, क्या है क्रिस्टल का घनत्व, तो डी बराबर कितना है बच्चों, अगर हम घनत्व किससे प्रदर्शित कर दे, डी से, किससे प्रदर्शित कर दे बच्चा, तो डी से। तो इसके लिए फार्मूला क्या है बच्चा, M into Z upon N A into क्या है बच्चा, ए क्यूब, इंटू क्या बच्चा, ए क्यूब। तो ये फार्मूला है किसी भी क्रिस्टल का घनत्व निकालने के लिए। और इसको याद करने का सबसे अच्छा ट्रिक बच्चों हमने बना रखा है आप सब जैसे लोगों के लिए। ट्रिक क्या है, डी बराबर क्या होता है बच्चा, मजना। क्या होता है, मजना। अब मजना से बच्चा आप याद रख सकते हैं, यम से क्या हुआ, यम, जे, जे से क्या हुआ, जे से बच्चा जेड, न से क्या हुआ, एन ए, और आज क्या बच्चा हुआ, ए क्यूब। तो डी बराबर मजना बच्चों, ये याद रखिएगा। तो इस प्रकार से बच्चों आपका आज का लेक्चर खत्म हुआ। तो I hope बच्चों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर बच्चों पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अगर आप चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं बच्चों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों अलविदा, जय हिंद, जय भारत।